यार थोड़ा सा मैं आपको Maharashtra की तरफ लेके जाना चाहता हूँ। Maharashtra में विपक्ष को लेके कंफ्यूजन है क्योंकि Shiv Sena वहाँ फूट चुकी है, एनसीपी फूट चुकी है, कांग्रेस के कुछ नेता इधर उधर जा चुके हैं, लेकिन शरद पवार हो, उद्धव ठाकरे हो, इनके पास एक इमोशनल या आप कहें भावनिक मुद्दा है कि पार्टी टूट चुकी है, घर टूट चुका है। आपको नहीं लगता कि Maharashtra में सबसे बड़ी चुनौती है भारतीय जनता पक्ष, पक्ष के सामने ये कि ये भावनिक मुद्दा जो है या इमोशनल कार्ड जो है?
ऐसा है, मैं भी मानता हूं कि इस बार ये इमोशनल जो स्थिति है वो bjp के पक्ष में है, युति के पक्ष में है, क्योंकि Balasaheb Thackeray की Shiv Sena हमारे साथ है, एनसीपी ऑफिशियली हमारे साथ है, और इसलिए लोगों को लगता है कि परिवार की सत्ता भूख के कारण बाला साहब के सपने को क्यों तोड़ा इन लोगों ने, एक परिवार की भलाई के लिए, अपने बेटे को एस्टैब्लिश करने के लिए। बाला साहब की इतनी बड़ी विरासत, बाला साहब तो शिव सैनिकों के लिए जीवन खपा दिया था, तो शिव सैनिकों के सम्मान के लिए जो Shiv Sena काम कर रही है, जो Balasaheb Thackeray की Shiv Sena है, वो आज हमारे साथ है। और इसलिए Maharashtra का मतदाता भावना से हमारे साथ जुड़ा हुआ है। जहां तक शरद राव का मामला है, ये पॉलिटिकल प्रॉब्लम ही नहीं है जी। वो कितना ही इसको पॉलिटिकल प्रॉब्लम बनाए, Maharashtra की जनता के गले कैसे उतरेगा? ये प्योरली उनका फैमिली प्रॉब्लम है जी, घर का झगड़ा है कि विरासत काम करने वाले भतीजे को है कि विरासत बेटी है तो बेटी को दे, झगड़ा उसका है जी। तो सिंपथी के बजाय नफरत का वातावरण है कि भाई इस उम्र में परिवार को संभाल नहीं सकते हैं, वो Maharashtra को क्या संभालेंगे? तो सारा इमोशंस हमारे पक्ष में है। और दूसरा, जो कालखंड में सरकार उन्होंने चलाई साहब, सारे काम भारत की पॉलिटिकल पार्टी की मूलभूत विचारधारा जो Balasaheb Thackeray के उसके विपरीत की है। औरंगजेब की तारीफ करने वालों के साथ Balasaheb Thackeray का बेटा बैठे, ये ये गुस्सा भरा पड़ा है Maharashtra में जी। सावरकर का अपमान करने वालों के साथ कोई बैठे तो लोगों के मन में दिखता है, अरे बाला साहब ने तो हमें ये कहा था, इनके बच्चों में सत्ता लालसा ऐसी आ गई। तो इमोशंस इस तरफ है, गुस्सा उनके सामने है जी।
आपने अभी विरासत की बात कही, Balasaheb Thackeray जब थे तब आपके उनके साथ बहुत अच्छे संबंध थे, आप उनका बहुत सम्मान भी करते थे और मैं तब Shiv Sena भी कवर करता था, वो आपके पक्ष में भी खड़े रहते थे। आप अब विरासत की बात कर रहे हैं तो सवाल ये है कि क्या उद्धव ठाकरे को आप Balasaheb Thackeray का विरासत का उत्तराधिकारी मानते हैं या नहीं?
दो चीजें हैं, वो बायोलॉजिकली तो उनके बेटे हैं ही है, उसका तो हम, मेरा वो विषय ही नहीं है जी। तो मैं उस प्रकार से मान लीजिए उनके परिवार में कुछ भी, जब वो बीमार थे तो मैंने तुरंत फ़ोन किया था उनकी, रेगुलरली मैं वहीनी को फ़ोन करके पूछता था कि भाई क्या हुआ। वो ऑपरेशन करने से पहले मुझे फ़ोन किया कि बोले भाई आपका भाई साहब क्या सुझाव है। मैंने कहा भाई देखिए पहले ऑपरेशन करा लीजिए, आप बाकी चिंता छोड़ दीजिए, शरीर को पहले क्या कीजिए। तो बाला साहब के बेटे के नाते तो मैं वो उनका मान सम्मान करूंगा ही करूंगा भाई, वो मेरे दुश्मन नहीं है। और कल मुसीबत होगी तो मैं पहला व्यक्ति हूं जो उनकी मदद करूंगा, परिवार के नाते। जहां तक Balasaheb Thackeray के विचार है, मैं उनके लिए जीऊंगा। मैं Balasaheb Thackeray के विचारों के लिए उन्होंने और मेरे प्रति उनका अतिशय प्रेम था, अतिशय प्रेम था, तो मैं वो कर्ज भूल नहीं सकता हूँ, कर्ज भूल नहीं सकता हूँ। और आज जो Shiv Sena के साथ हम बैठे, हमारे पास ज़्यादा एमएलए हैं, फिर भी Shiv Sena का मुख्यमंत्री है, वो मेरी बाला साहब को श्रद्धांजलि है। हम पिछले चुनाव में आमने सामने लड़े थे, लेकिन उस चुनाव में मैंने एक शब्द बाला साहब के लिए नहीं बोला था और मैंने पब्लिकली कहा था कि मुझे उद्धव जी कितनी ही गालियां दें, लेकिन मैं नहीं बोलूँगा, क्योंकि मैं बाला साहब के प्रति मेरी श्रद्धा है। और इसलिए उनके पारिवारिक क्या समस्या है वो मेरा विषय नहीं है। मैं बाला साहब को आदर करता हूँ और भगवान करे मैं जीवन भर उनका आदर करता रहूँ।